Fragile मतलब नाजुक। नाजुक यानी वो जिनके लिए शांति, मैनेज सिस्टम और predictability की ज़रूरत होती है, क्योंकि Unfair Situations में उनकी ठीक से चल रही चीज़ें खतरे में होती हैं। Fragile के विपरीत चीज़ है antifragile यानी सख्त। सख्त यानी वो जो सिचुएशंस के इंपॉर्टेंस को परख कर खुद के इम्प्रूवमेंट के लिए उसका फ़ायदा उठाते हैं। इनसे उन्हें ज़्यादा ताकत और इफिशियंसी मिलती है। जैसे कि अगर इतिहास में झांक कर देखें तो ऐसे रिवोल्यूशंस जो आपको देखने मिलेंगे जो बेहद ही गंभीर और ज़रूरतमंद सिचुएशंस की वजह से हुए थे, जिन्होंने दुनिया को काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट दिया। जब सिचुएशन तनाव से भरी हो तब निर्जीव चीज़ों की ज़रूरत पूरी तरह से ऐसे ख़राब हो जाती है कि उन्हें हम रिप्लेस भी नहीं कर सकते। लेकिन अगर जिंदा जीव डिफ़िकल्ट सिस्टम जैसी मोमेंट को अवसर के रूप में परख कर पार कर लें तो वो ज़्यादा antifragile हो जाते हैं, जिनसे उन्हें फ्यूचर में अच्छे अच्छे बदलाव के साथ साथ काफ़ी फ़ायदे भी मिलते हैं। हमारी ये मॉडर्न दुनिया इतनी वेल स्ट्रक्चर्ड है कि हमारे जीवन में कोई भी कॉम्प्लिकेटेड पहलुओं को हम आसानी से दूर कर सकते हैं, क्योंकि हमें उन्हें हल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, यहाँ तक कि उनका सामना भी नहीं करना पड़ता, क्योंकि कहीं ना कहीं से ऐसी चीज़ ज़रूर मिल जाती है जिनसे सब आसानी से अपने आप सोल्व हो जाए। सबसे पहले ये देखते हैं कि हमारी लाइफ में fragile सिचुएशंस खड़ी क्यों होती है, क्या कारण है इसके। हम पास्ट की ऐसी सिचुएशन के बेस पर आने वाली मोमेंट इमेजिन करते हैं जो एक भ्रम के रूप में हमारे अंदर डर पैदा करती है, जिनसे प्रॉब्लम ये होती है कि हम मौजूदा चीज़ों को छोड़कर ऐसी चीज़ें सोचकर हमारा दिमाग खराब करते हैं जिसका हमसे वास्ता ही ना हो, जिनकी किसी वजह से कोई भी पॉसिबिलिटी ही ना हो। जिस तरह से एक छोटे से पौधे में लगी आग पूरे जंगल को तहस नहस कर देती है, बिल्कुल ऐसे ही छोटे छोटे डरावने ख्याल हमारे दिमाग को हाइपरटेंशन और एंग्जाइटी से भर देते हैं। हम आमतौर पर कभी ये नहीं सोच रहे होते कि हम लाइफ को एक बेहतरीन सक्सेस की ओर ले जा सकें, हम एक खुशनुमा, हेल्दी और फियरलेस लाइफ जी सकें। लाइफ को पॉजिटिव तरीके से सोचना हमें इतना सब कुछ दे सकता है जो हमारी एक्सपेक्टेशन से भी परे हों, लेकिन इसके लिए हमें एंटी फ्रेजिलिटी यानी सख्ती से काम लेना होगा। लेकिन एंटी फ्रेजिलिटी काम कैसे करती है, आइए जानते हैं। आमतौर पर ऐसी नाजुक और विपरीत सिचुएशन तब आती है जब हमें एक्शन लेने की ज़रूरत हो। तब इन मामलों में हमारी इनपुट की हुई यानी बचाई हुई ताकत ज़्यादा होती है, जिससे हम उस टाइम में हो रही प्रॉब्लम्स को भी हल कर सकते हैं और बेहतर चीज़ें भी इनोवेट कर सकते हैं। विपरीत सिचुएशन में ज़्यादातर ऐसे ही रिएक्शंस होते हैं जो एक्चुअल में हमारी प्रोग्रेस के लिए हेल्पफुल होते हैं। नावडेज जब आपको प्रोग्रेस और इनोवेशन की ज़रूरत होती है तो आप बिना किसी गंभीर रिस्क के एकदम आराम से काम हो सकने वाली मेथड्स और प्लानिंग का सहारा लेते हैं। यह आसान तो हो सकता है लेकिन ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक रिजल्ट भी दे सकता है। फॉर एग्जाम्पल एरोप्लेन का ऑटोमेशन, जिसका रिस्क और इंस्टेबिलिटी के बिना इंसान का परफॉर्मेंस कम हो जाता है, जिसने पायलटों के काम को आसान तो बना दिया है लेकिन इससे उनके अटेंशन में मिली छूट की वजह से हवाई इंसिडेंट्स की मात्रा भी बढ़ी है। एक एक्चुअल रिस्क पैदा करने वाले पोटेंशियल के थ्रू पैदा हो रही दिक्कतों को दूर करने की ज़रूरत से ही एंटी फ्रेजिलिटी अपनानी पड़ती है। इससे हम ये सीख पाते हैं कि हमें खुद को सख्त बनाकर खराब सिचुएशन से कैसे बाहर निकलना है।
हम हमारी पास्ट की मोमेंट के अकॉर्डिंग फालतू नेगेटिव थियरी तो बना सकते हैं, लेकिन शायद ये थियरी फ्यूचर की मोमेंट पर लागू नहीं होती। यही सच्चाई है। इससे हम जितना जल्दी मान लेंगे उतना ज़्यादा हम खुद को बेहतर बना पाएंगे। याद रहे, ज़िंदगी में कुछ सीखना और आगे बढ़ना है तो उनके लिए सख्त यानी antifragile होना और रिस्की एक्सपेरिमेंट करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इस पूरे ब्रह्मांड में ऐसी कोई एंटिटी नहीं है जो किसी सिस्टम को कभी खत्म न होने देने की गारंटी के लिए पॉसिबल फेलियर्स को दूर करने के लिए कमिटेड हो। अगर लाइफ को एक ही जैसा बरकरार रखना है और नई चीज़ों को एक्सेप्ट करना बंद कर देना है तो जीवन मरण का कोई मतलब नहीं है। जेनेटिक चीज़ें पीढ़ी दर पीढ़ी तक लगातार रिवाइज होती रहती है, जो तेज़ी से मजबूत और प्रभावी होती जाती हैं। antifragile रवैया अपनाकर आगे बढ़ने के लिए आपको अपनी स्ट्रेटेजी में सुधार करने और फ्यूचर में बदतर नुकसान से बचने के लिए कुछ ना कुछ टेंशन वाली चीज़ें भी अपनाने की ज़रूरत होगी। सोचो, अगर टाइटैनिक नहीं डूबी होती तो बड़े से बड़े जहाज़ बनते और हज़ार गुना तबाही होती। जो रोके ना रुक सके ऐसी चीज़ों से बचने की कोशिश करने के बजाय गलतियों को छोटे पैमाने पर होने देना बेहतर है। तभी इनसे कुछ सही सीख लेकर फ्यूचर में हो सकने वाले बड़े जोखिमों को सही में रोका जा सकता है। बिजनेस वर्ल्ड में कुछ fragile कंपनियां होती हैं और वो होनी चाहिए जो दिवालिया होने के लिए तैयार हो, जिनकी गलतियां एक बड़ा एग्जाम्पल क्रिएट करे और ऐसी गलती कोई और कंपनी करने से रुक जाए। बर्बाद हुए एंटरप्रेन्योर्स को उनके तरीकों को फेलियर के रूप में नहीं देखना चाहिए, बल्कि उनको एक सबक समझकर फ्यूचर के लिए ज़्यादा इफेक्टिव और ठोस तरीकों के साथ आगे बढ़ना चाहिए। हमें नहीं लगता कि खराब सिनेरियो को दूर किया जा सकता है, हमें बस उनके लिए तैयार रहना होता है ताकि हम ऐसे सिचुएशन के आने से खुद को उनके इफेक्ट से बचा सकें। इस दुनिया में कहीं भी स्टेबिलिटी मौजूद नहीं है। जॉब कर रहे लोगों की कंपैरिजन में सेल्फ एम्प्लॉयड लोग ज़्यादा रिस्क उठाते हैं। यही कारण है कि उनके लिए फेल होना मुश्किल भरा होता है, क्योंकि उनके आगे बने रहने की एबिलिटी लगातार इनोवेशन की नीड की वजह से होती है। एक फिक्स सैलरी वाला एम्प्लॉय स्टेबिलिटी का झूठा भ्रम अपने ख्याल में रखता है, लेकिन जिस दिन उनकी नौकरी गई तब उन्हें खतरनाक जोखिम भरी सिचुएशन से गुजरना पड़ता है। अगर कभी ऐसा हो तो हमें हमारी नेचुरल एंटी फ्रेजिलिटी को कार्यरत करना चाहिए। ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि रिस्क लेने की कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा लाभ देने वाले को चुनना हमारे लिए लॉन्ग टाइम तक फायदेमंद नहीं होगा। अनसर्टेनिटी जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही रिस्क की वैल्यू बढ़ेगी। लेकिन याद रखें, रिस्क भी तभी लेना चाहिए जब हम पूरी तरह से श्योर हो अपनी काबिलियत और सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ। और ये सेल्फ कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब आप अपने आप को हर टफ सिचुएशन का सामना करने के लिए खुद को सख्त यानी antifragile पाएंगे। अगर आप और भी डीप में जानकारी पाना चाहते हैं एंटी फ्रेजिलिटी के बारे में तो ये book Antifragile things that gain from disorder आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए, जो लिखी है one of the world's best essayist Nassim Nicholas Taleb ने। इस बुक को खरीदने या ऑनलाइन ई बुक डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और परचेस करें। Antifragility is beyond resilience और robustness. The resilient resist shocks and stays the same. The antifragile gets better.